C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय ग्यारह। Parimap aur Kshetraphal. पृष्ठ दो सौ चौंतीस। ग्यारह दशमलव पाँच। Vrut. एक दौड़ पथ अपने दोनों किनारों पर अर्धवृत्ताकार है। आकृति ग्यारह दशमलव दो सात। यहाँ एक दौड़ पथ दिया गया है। क्या आप एक धावक द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात कर सकते हैं यदि वह इस दौड़ पथ के दो पूरे चक्कर लगाता है? जब आकार वृत्ताकार हो तो हमें उसके चारों ओर की दूरी प्राप्त करने की एक विधि ज्ञात करने की आवश्यकता होती है। ग्यारह दशमलव पाँच दशमलव एक। Vrut ki Paridhi. तान्या गत्ते के घुमावदार आकार के अलग-अलग कार्ड काटती है। वह इन कार्डों को सजाने के लिए इनके चारों ओर किनारी लगाना चाहती है। प्रत्येक के लिए उसे कितनी लंबी किनारी की आवश्यकता होगी? आकृति ग्यारह दशमलव दो आठ। यहाँ तीन अलग-अलग Vakra दी गई हैं। आप एक पैमाने यानी रूलर की सहायता से Vakra यानी कर्व को नहीं माप सकते क्योंकि ये आकृतियां सीधी नहीं हैं। आप क्या करेंगे? आकृति ग्यारह दशमलव दो आठ ए में दिए गए आकार की आवश्यक किनारी की लंबाई ज्ञात करने के लिए आपको एक तरीका बताया जा रहा है। कार्ड के किनारे पर एक बिंदु अंकित कीजिए और इसे एक टेबल पर रखिए। बिंदु की स्थिति को टेबल पर भी अंकित कीजिए। ग्यारह दशमलव दो नौ। यहाँ एक Vakra दिया गया है जिस पे एक बिंदु है। अब वृत्ताकार कार्ड को एक सरल रेखा की दिशा में टेबल पर तब तक घुमाइए जब तक अंकित बिंदु टेबल को दोबारा स्पर्श न कर जाए। इस दूरी को रेखा के अनुदिश में मापिए। यह आवश्यक किनारी की लंबाई है। यह कार्ड के अंकित किए गए बिंदु से कार्ड के किनारे किनारे वापस उसी बिंदु तक की दूरी है। आकृति ग्यारह दशमलव तीन शून्य। यहाँ ए से लेकर बी तक तीन Vakra दिए गए हैं। पृष्ठ दो सौ पैंतीस।
आप एक धागे को वृत्ताकार वस्तु के चारों ओर किनारे किनारे रखकर भी दूरी ज्ञात कर सकते हैं। एक वृत्ताकार क्षेत्र के चारों ओर की दूरी इसकी परिधि कहलाती है। इन्हें कीजिए। एक बोतल का ढक्कन, एक चूड़ी या कोई अन्य वृत्ताकार वस्तु लीजिए और इसकी परिधि ज्ञात कीजिए। अब क्या आप इस विधि से एक धावक द्वारा एक पथ पर तय की गई दूरी ज्ञात कर सकते हैं? अभी भी पथ के चारों ओर की दूरी ज्ञात करना या अन्य किसी वृत्ताकार वस्तु को धागे से मापना बहुत ही मुश्किल होगा, तथापि यह माप सही नहीं होगी। अतः इसके लिए हमें एक सूत्र की आवश्यकता है, जैसा कि तल की आकृति या आकारों के लिए हम प्रयोग करते हैं। आइए हम देखें क्या वृत्तों के व्यास और परिधि के बीच में कोई संबंध है। निम्न तालिका पर विचार कीजिए। अलग-अलग त्रिज्याओं के छह वृत्त खींचिए और धागे की सहायता से उनकी परिधि ज्ञात कीजिए। परिधि और व्यास के अनुपात को भी ज्ञात कीजिए। तालिका के स्तंभ हैं वृत्त, त्रिज्या, व्यास, परिधि, परिधि और व्यास का अनुपात। एक, तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, सात दशमलव शून्य सेंटीमीटर, बाईस दशमलव शून्य सेंटीमीटर, बाईस बटा सात बराबर तीन दशमलव एक चार। दो, सात दशमलव शून्य सेंटीमीटर, चौदह दशमलव शून्य सेंटीमीटर, चवालीस दशमलव शून्य सेंटीमीटर, चवालीस बटा चौदह बराबर तीन दशमलव एक चार। तीन, दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर, इक्कीस दशमलव शून्य सेंटीमीटर, छियासठ दशमलव शून्य सेंटीमीटर, छियासठ बटा इक्कीस बराबर तीन दशमलव एक चार। चार, इक्कीस दशमलव शून्य सेंटीमीटर, बयालीस दशमलव शून्य सेंटीमीटर, एक सौ बत्तीस दशमलव शून्य सेंटीमीटर, एक सौ बत्तीस बटा बयालीस बराबर तीन दशमलव एक चार। पाँच, पाँच दशमलव शून्य सेंटीमीटर, दस दशमलव शून्य सेंटीमीटर, बत्तीस दशमलव शून्य सेंटीमीटर, बत्तीस बटा दस बराबर तीन दशमलव दो। छः, पंद्रह दशमलव शून्य सेंटीमीटर, तीस दशमलव शून्य सेंटीमीटर, चौरानवे दशमलव शून्य सेंटीमीटर, चौरानवे बटा तीस बराबर तीन दशमलव एक तीन। ऊपर दी गई तालिका से आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं? क्या यह अनुपात लगभग समान है? हाँ। क्या आप कह सकते हैं कि एक Vrut ki Paridhi हमेशा इसके व्यास की तीन गुणा है? हाँ। यह अनुपात स्थिर है और इसे पाई से प्रदर्शित करते हैं। इसका मान लगभग बाईस बटा सात या तीन दशमलव एक चार है। अतः हम कह सकते हैं C बटा डी बराबर पाई, जहाँ C Vrut ki Paridhi और D इसका व्यास दर्शाता है, या C बराबर पाई डी। पृष्ठ 236। हम जानते हैं कि एक Vrut का व्यास यानी d त्रिज्या यानी r का दुगुना होता है, अर्थात d बराबर दो आर. अतः c बराबर पाई d बराबर पाई गुणा दो आर या c बराबर दो पाई आर. इन्हें कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन एक में ए किस Varg का Parimap अधिक है? बी कौन सा अधिक है, छोटे Varg का Parimap या Vrut ki Paridhi? आकृति ग्यारह दशमलव तीन एक। यहाँ एक आकृति दी गई है। प्रयास कीजिए। एक चौथाई प्लेट तथा एक अर्ध प्लेट लीजिए। प्रत्येक को टेबल की ऊपरी सतह पर एक बार घुमाइए। कौन सी प्लेट एक पूरे चक्कर में अधिक दूरी तय करती है? कौन सी प्लेट कम चक्कर में टेबल की ऊपरी सतह की लंबाई को पूरा करेगी? उदाहरण बारह। दस सेंटीमीटर व्यास वाले एक Vrut ki Paridhi ज्ञात कीजिए। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए। हल। Vrut का व्यास d बराबर दस सेंटीमीटर, Vrut ki Paridhi बराबर पाई d बराबर तीन दशमलव एक चार गुणा दस सेंटीमीटर बराबर इकतीस दशमलव चार सेंटीमीटर। अतः दस सेंटीमीटर व्यास वाले Vrut ki Paridhi इकतीस दशमलव चार सेंटीमीटर है। उदाहरण तेरह है। एक वृत्ताकार तश्तरी यानी डिस्क की परिधि ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर है।
प्रयोग करें पाई बराबर बाईस बटा सात। हल। वृत्ताकार तश्तरी यानी डिस्क की त्रिज्या आर बराबर चौदह सेंटीमीटर। तश्तरी की परिधि बराबर दो पाई आर बराबर दो गुणा बाईस बटा सात गुणा चौदह सेंटीमीटर बराबर अट्ठासी सेंटीमीटर। अतः वृत्ताकार तश्तरी की परिधि अट्ठासी सेंटीमीटर है। उदाहरण चौदह है। एक वृत्ताकार पाइप की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है। पाइप के चारों ओर एक बार टेप लपेटने की आवश्यक लंबाई ज्ञात कीजिए। प्रयोग करें पाई बराबर तीन दशमलव एक चार। हल। पाइप की त्रिज्या आर बराबर 10 सेंटीमीटर। पृष्ठ दो सौ सैंतीस। आवश्यक टेप की लंबाई पाइप की परिधि के बराबर है। पाइप की परिधि बराबर दो पाई आर बराबर दो गुणा तीन दशमलव एक चार गुणा दस सेंटीमीटर बराबर बासठ दशमलव आठ सेंटीमीटर। इसलिए पाइप के चारों ओर एक बार टेप लपेटने की आवश्यक लंबाई बासठ दशमलव आठ सेंटीमीटर है। उदाहरण पंद्रह। दी गई आकृति का Parimap ज्ञात कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन दो। पाई बराबर बाईस बटा सात लीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन दो। यहाँ एक आकृति दी गई है। हल। इस आकृति में हमें Varg के प्रत्येक ओर स्थित अर्धवृत्त की परिधि को ज्ञात करने की आवश्यकता है। क्या आपको Varg के Parimap को भी ज्ञात करने की आवश्यकता है? नहीं। इस आकृति की बाह्य परिसीमा अर्धवृत्तों से मिलकर बनी है। प्रत्येक अर्धवृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर है। हम जानते हैं कि Vrut ki Paridhi बराबर पाई डी, अर्धवृत्त की परिधि बराबर एक बटा दो पाई डी बराबर एक बटा दो गुणा बाईस बटा सात गुणा चौदह सेंटीमीटर बराबर बाईस सेंटीमीटर। प्रत्येक अर्धवृत्त की परिधि बाईस सेंटीमीटर है। अतः दी गई आकृति का Parimap बराबर चार गुणा बाईस सेंटीमीटर बराबर अट्ठासी सेंटीमीटर है।
उदाहरण सोलह है। सुधांशु सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाली एक वृत्ताकार तश्तरी यानी डिस्क को दो बराबर भागों में विभाजित करता है। प्रत्येक अर्धवृत्ताकार तश्तरी का Parimap ज्ञात कीजिए। प्रयोग करें पाई बराबर बाईस बटा सात। हल, अर्धवृत्ताकार तश्तरी यानी डिस्क के Parimap को ज्ञात करने के लिए आकृति ग्यारह दशमलव तीन तीन। यहाँ एक वृत्त और अर्धवृत्त दिए गए हैं। हमें ज्ञात करने की आवश्यकता है एक अर्धवृत्ताकार आकार की परिधि, दो व्यास। दी गई त्रिज्या यानी आर बराबर सात सेंटीमीटर है। हम जानते हैं कि वृत्त की परिधि बराबर दो पाई आर, अतः अर्धवृत्त की परिधि बराबर एक बटा दो गुणा दो पाई आर बराबर पाई आर बराबर बाईस बटा सात गुणा सात सेंटीमीटर बराबर बाईस सेंटीमीटर। इसलिए वृत्त का व्यास बराबर दो आर बराबर दो गुणा सात सेंटीमीटर बराबर चौदह सेंटीमीटर। अतः प्रत्येक अर्धवृत्ताकार तश्तरी यानी डिस्क का Parimap बराबर बाईस सेंटीमीटर जमा चौदह सेंटीमीटर बराबर छत्तीस सेंटीमीटर। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.